गुड इवनिंग हमारे Class-11,12 के प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे जो आपका transformation की टॉपिक चल रही है, आज हम लोग उसमें देखेंगे interchange of assertive and interrogative sentence. Means assertive sentence को Interrogative Sentence में कैसे बदलें और Interrogative Sentence को Assertive के सेंटेंस में कैसे बदलें, आज हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे। और ये प्यारे बच्चों आपकी ग्रामर की 24वीं क्लास है, इसके पहले 23 क्लास ग्रामर की चल चुकी है, जिसमें हमने जो है आपका नरेशन कंप्लीट कर चुके हैं, सिंथेसिस कंप्लीट कर चुके हैं और आपका transformation की 2 क्लास चल चुकी है, ये आपकी transformation की तीसरी क्लास है। तो प्यारे बच्चों यदि इसमें से आपका कुछ भी छूटा हो, पिछली क्लास में से यदि आपका 23 क्लास में से कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है UP Board. यदि आप क्लास ट्वेल्थ में होंगे तो आपकी प्लेलिस्ट बनी होगी UP Board class twelfth English grammar new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी होगी, उसमें सारी क्लासेस शेड्यूल वाइज लगी हुई होंगी, तो जहां से भी आपका छूटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आप क्लास इलेवेंथ में होंगे तो आपकी अपनी ग्रामर की प्लेलिस्ट बनी है, आप वहां से देख करके चेक कर सकते हैं। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग आज की टॉपिक से कनेक्ट होते हैं। आज की टॉपिक क्या है? इंटरचेंज मीन्स एक दूसरे में बदलना। इंटरचेंज मीन्स होता है एक दूसरे में बदलना of assertive and interrogative sentence. Means assertive को Interrogative Sentence में बदल देना और Interrogative Sentence को Assertive Sentence में बदल देना। तो यही आपको आज की क्लास में, अ, बताएंगे। तो प्यारे बच्चों जल्दी से हम लोग समझते हैं। पहले हम लोग Assertive Sentence समझ लेते हैं कि Assertive Sentence क्या होता है और फिर समझ लेते हैं Interrogative Sentence, Interrogative Sentence क्या होता है, फिर उसके बाद हम लोग बदलना सीखेंगे। तो जल्दी से चलते हैं प्यारे बच्चों Assertive Sentence के बारे में चलते हैं। और Assertive Sentence के बारे में चलने से पहले एक बात जरूर कहेंगे, जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और क्लास इलेवन ट्वेल्थ के सभी बच्चों में वीडियो को शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चों ये आपकी जिम्मेदारी है। यहाँ ध्यान देना प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपका दिया हुआ Assertive Sentence में साधारण वाक्य। तो हम लोग समझते हैं कि Assertive Sentence क्या होते हैं। तो हमने इसमें देखिए डेफिनेशन क्या लिखे हुए हैं, जिन वाक्यों से कथन करते हैं उसे Assertive Sentence कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है। सिंपली सी बात है, जिससे हम जो है नॉर्मल सा कथन करते हैं, मीन्स जो है कोई वाक्य कहते हैं, वही आपका क्या होता है, Assertive Sentence होता है, साधारण वाक्य होता है। और आपका कथन कैसा हो सकता है, सकारात्मक कथन हो सकता है या फिर नकारात्मक कथन हो सकता है। सकारात्मक कथन होगा तो अफर्मेटिव सेंटेंस कहेंगे, नकारात्मक कथन होगा तो उसे निगेटिव सेंटेंस में कहे, निगेटिव सेंटेंस कहेंगे। तो इसलिए हमने लिखे हुए हैं प्यारे बच्चों, यह दो प्रकार का होता है। दो प्रकार में आपका पहला क्या हो जाएगा, अफर्मेटिव सेंटेंस हो जाएगा। और ये सारी चीजें हम थोड़ा सा तेज इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आपने हाई स्कूल में इसे पढ़ा हुआ होगा, आपका हाई स्कूल में पढ़ाए हुए हैं। अगर आपका ये सारी चीजें बेसिक नहीं तैयार हैं तो जो नाइन टेंथ की क्लास ले रहे हैं उस क्लास को भी आप लोग अटेंड करते चलिएगा, अगर आपका ये बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है तो, क्योंकि ये हाई स्कूल की टॉपिक है प्यारे बच्चों। तो अफर्मेटिव सेंटेंस क्या होता है, जिन वाक्यों से सकारात्मक सूचना प्राप्त होती है उसे क्या बोलते हैं, अफर्मेटिव सेंटेंस बोलते हैं। मीन सिंपल सी बात है, जिससे सकारात्मक सूचना प्राप्त होगी तो अफर्मेटिव सेंटेंस कहेंगे। तो इसकी एग्जांपल में हमने लिखे हुए हैं, Radha is singing a song, Radha क्या कर रही है, ग-, गीत गा रही है। तो सिंपल सी बात है, सूचना कैसे मिल रही है, सकारात्मक सूचना मिल रही है, और सकारात्मक सूचना मिल रही हो तो आपका सेंटेंस क्या हो जाता है, अफर्मेटिव सेंटेंस हो जाता है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा।
अब दूसरे कॉन्सेप्ट की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, निगेटिव सेंटेंस मीन्स नकारात्मक जो है वाक्य क्या होते हैं। जैसे आपका सकारात्मक वाक्य था मीन्स अफर्मेटिव सेंटेंस था, उसी तरह से आपका निगेटिव सेंटेंस भी होता है। अब हम लोग देख लेते हैं कि निगेटिव सेंटेंस होते क्या हैं। तो हमने इसमें डेफिनेशन क्या लिखे हुए हैं, जिन वाक्यों से नकारात्मक सूचना प्राप्त होती है उसे निगेटिव सेंटेंस कहते हैं, मीन्स वह निगेटिव सेंटेंस कहलाता है। सिंपल सी बात है, अगर सूचना सकारात्मक होगी तो अफर्मेटिव सेंटेंस होगा, अगर अगर सूचना नकारात्मक सूचना होगी तो क्या हो जाएगा, निगेटिव सेंटेंस हो जाएगा। जैसे हमने इसी वाक्य को लिख दिए, Radha is not singing a song, means Radha एक गीत नहीं गा रही है। तो सूचना हमें कैसे मिली, नकारात्मक सूचना मिली, और नकारात्मक सूचना मिली तो जाहिर सी बात है ये कौन सा सेंटेंस हो जाएगा आपका, निगेटिव सेंटेंस हो जाएगा। अगर सूचना नकारात्मक मिल रही है तो निगेटिव सेंटेंस हो जाएगा। मिल, कुल मिलाकर के जो है Assertive सेंटेंस क्या होती है, जिससे सकारात्मक सूचना का बोध होता है वह Assertive सेंटेंस होता है। सूचना अगर सकारात्मक है तो अफर्मेटिव होगा, सूचना अगर निगेटिव नकारात्मक है तो वह क्या होगा, निगेटिव सेंटेंस होगा। यही प्यारे बच्चे आपका जो है Assertive सेंटेंस होता है, और Assertive सेंटेंस के हमने दोनों प्रकार के बारे में भी चर्चा कर लिए। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि Interrogative Sentence क्या होते हैं, Interrogative Sentence कितने प्रकार के होते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपका दिए हुए interrogative sentence means interrogative sentence लिखा गया है, तो इसकी डेफिनेशन पहले समझ लेते हैं, फिर इसके बाद हम लोग आगे इसके बारे में चर्चा करेंगे। जिन वाक्यों के द्वारा प्रश्न पूछा जाता है वह Interrogative Sentence कहलाता है। सिंपल सी बात है, जिन वाक्यों के द्वारा प्रश्न पूछा जाएगा वही Interrogative Sentence कहलाएगा, क्योंकि इसका हिंदी क्या होता है, प्रश्न सूचक वाक्य। प्रश्न सूचक वाक्य है तो जिससे प्रश्न किया जाएगा वही आपका क्या हो जाएगा, Interrogative Sentence हो जाएगा। यह भी दो प्रकार का होता है, Interrogative Sentence भी क्या होता है, दो प्रकार का होता है। ये थोड़ा सा तेज इसलिए चल रहे हैं क्योंकि आपने पहले पढ़ा हुआ है, तो इसलिए इसमें ज्यादा समझाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब पहला प्रकार क्या हो जाएगा, yes oblique no type of interrogative sentence, means ऐसे सेंटेंस, ऐसे प्रश्न सूचक वाक्य जिनका उत्तर यस ऑब्लिक नो में दिया जा सकता हो उसे कहेंगे yes oblique no type of interrogative sentence कहेंगे। जैसे इसमें लिखे हुए हैं, जिन प्रश्नों का उत्तर यस ऑब्लिक नो में दिया जा सके yes oblique no type of interrogative sentence कहलाते हैं। जैसे हमने लिखा इज पूजा सिंगिंग, क्या पूजा गा रही है? अगर पूजा गा रही होगी तो आप यस कहोगे, अगर नहीं गा रही होगी तो नो कहोगे। तो सिंपल सी बात है, जिन प्रश्न, जिन प्रश्नों का उत्तर यस ऑब्लिक नो में दिया जा सके वह आपका yes oblique no type of interrogative sentence होगा। अगर जिन वाक्यों का उत्तर नहीं दिया जा सकेगा उसका कोई दूसरा कुछ होगा। तो अब हम लोग चलते हैं, और ये प्यारे इसमें जो है हेल्पिंग वर्ब से शुरुआत होती है, मीन्स इस प्रकार के वाक्यों की शुरुआत कैसे होती है, हेल्पिंग वर्ब से होती है। जैसे इज आपको दिख रहा होगा, हेल्पिंग वर्ब आपको है, हेल्पिंग वर्ब आपको इस दिख रहा होगा, तो मीन्स इन प्रक-, इस प्रकार के वाक्यों की शुरुआत किससे होती है, हेल्पिंग वर्ब से होती है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या होगा। आगे आपका दूसरा कॉन्सेप्ट है W H word type of interrogative sentence. प्यारे बच्चों दूसरे, दूसरे टाइप के सेंटेंस पे जब हम लोग चलेंगे तो W H words type of interrogative sentence पे चलते हैं। एक हो गया आपका yes oblique no type of interrogative sentence हो गया, और दूसरा हो जाएगा W H words type of interrogative sentence हो जाएगा। अब W H word type of interrogative sentence में क्या हो जाएगा, जिन प्रश्नों का उत्तर यस ऑब्लिक नो में ना दिया जा सके वो आपका क्या हो जाएगा, W H word type of interrogative sentence हो जाएगा। वही हमने डेफिनेशन में लिखे हुए हैं, जिन प्रश्नों का उत्तर यस ऑब्लिक नो में नहीं दिया जा सके W H word type of interrogative sentence कहलाते हैं। जाहिर सी बात है जिनका उत्तर यस ऑब्लिक नो में नहीं दिया जा सकेगा उन्हें W H word type of interrogative sentence कहते हैं। जैसे हमने बोला why is Pooja singing, Pooja क्यों जो है गा रही है, हो सकता है उसके घर में कोई ब्याह शादी हो, कुछ और मैटर हो जिसकी वजह से वह गा रही है। तो प्यारे बच्चों कोई भी बात हो सकती है, जब कोई भी बात हो सकती है तो इसका उत्तर आपने जो है पूरा एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा पूजा को कि काहे को गा रही है, तो इसलिए आपने इसका उत्तर यस ऑब्लिक नो में नहीं दे सके तो ये आपका क्या हो जाएगा, W H word type of interrogative sentence हो जाएगा। और डब्ल्यू एच नाम क्यों पड़ता है, क्योंकि इस जो प्रश्न सूचक शब्द होते हैं उनमें कहीं ना कहीं डब्ल्यू एच शब्द होते हैं, तो इस डब्ल्यू एच अक्षर होते हैं, इसीलिए जो है आप उन्हें W H word type of interrogative sentence बोल देते हैं। जैसे वाई है तो वाई में डब्ल्यू एच है ना, तो इसलिए इन्हें बोल देते हैं W H word type of interrogative sentence बोल देते हैं। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि affirmative sentence means assertive sentence क्या होते हैं और interrogative sentence क्या होते हैं। अब हम लोग चर्चा करेंगे कि इनको दूसरे एक दूसरे को कैसे इंटरचेंज करते हैं बिना अर्थ को परिवर्तित किए। इस बात को समझते रहिएगा, बिना अर्थ को परिवर्तित किए आपको करना है, क्योंकि अर्थ परिवर्तित हो जाएगा, transformation नहीं रह जाएगा। आपको अर्थ नहीं परिवर्तित करना है, केवल कहने के संदर्भ को परिवर्तित करना है। तो जल्दी से हम लोग देखते हैं प्यारे बच्चों इसका। अब हम लोग इंटरचेंज पे चलते हैं। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है आपका Assertive Sentence को Interrogative Sentence से बदलना। दो प्रकार के आपको सेंटेंस से बदलने के लिए बताएँगे। एक आपका Assertive Sentence को Interrogative Sentence से बदलने के लिए अभी नियम बताने चल रहे हैं, और दूसरा जो आपको बताएँगे वो Interrogative Sentence को Assertive Sentence से बदलने के लिए बताएँगे। तो हम हम लोग एक एक करके इसका अध्ययन करते हैं। तो पहले के बारे में अध्ययन करते हैं। पहला आपका क्या है, Assertive Sentence को Interrogative Sentence में किस प्रकार से बदलते हैं, पहले हम लोग इसके बारे में अध्ययन कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों इसके निम्न नियम है, मीन्स इसके पाँच नियम आपको बताएँगे। मीन्स Assertive से Interrogative Sentence से बदलने के आपके कितने नियम बताएँगे, पाँच नियम बताएँगे। तो हम लोग एक एक करके सभी नियम के बारे में अध्ययन करते हैं। तो हम लोग रूल नंबर फर्स्ट पे आते हैं, देखते हैं रूल नंबर फर्स्ट इसमें क्या है कि Assertive Sentence को Interrogative Sentence में किस प्रकार से बदलते हैं। इसका नियम नंबर पहला क्या है, तो इसका क्या हो जाएगा, रूल नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा, Assertive से इंटरोगेटिव बनाते समय सेंटेंस की सहायक क्रिया, सहायक क्रिया में आप जानते हो helping verb is am are was was were हो गया, विल हो गया, शैल हो गया, कैन हो गया, कुड हो गया, मे हो गया, माइट हो गया, ये सारी जो वर्ब होती है इन्हीं का क्या, क्या, बोल, क्या बोलते हैं, सहायक क्रिया बोलते हैं। सहायक क्रिया की संख्या कितनी होती है, चौबीस होती है, हमने आपको बताए हुए हैं। प्राइमरी, प्राइमरी ऑक्सिलरी होता है और मॉडल ऑक्सिलरी होती है। ये सभी सहायक क्रियाएँ आपकी होती हैं, हेल्पिंग वर्ब होती हैं। तो हमने इनकी संख्या चौबीस बताई हुई है। तो ये सभी चौबीस मीन्स को वाक्यों में सबसे पहले ले आते हैं। मीन्स अगर जो है आप Assertive Sentence को Interrogative Sentence बना रहे हैं तो जो भी वाक्य में हेल्पिंग वर्ब है उसे सबसे पहले लाते हैं, अर्थात तो वाक्यों को उसी सहायक क्रिया से शुरू करते हैं। मीन्स वाक्य की शुरुआत आपको किससे करनी है, उसी सहायक क्रिया से शुरू करनी है। जो वाक्य में सहायक क्रिया दिया हुआ है उसी, उसी सहायक क्रिया से वाक्य क्या करना है, शुरुआत करना है। जाहिर सी बात है वाक्य सहायक क्रिया से शुरुआत करोगे तो Interrogative Sentence हो ही जाएगा। आगे देखते हैं प्यारे बच्चे, ये आपका पहला कॉन्सेप्ट था, पहला रूल था। आगे दो तीन नियम देखते हैं, उसके बाद एग्जांपल देंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। सारी चीजें एक एक करके फिर आपको समझ में आना शुरू हो जाएँगे। जल्दी से रूल नंबर टू की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे, आपका रूल नंबर टू दिए हुए हैं, लिखे हुए हैं। रूल नंबर टू देखिए क्या है, यदि Assertive Sentence अफर्मेटिव होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट नियम है। यदि Assertive Sentence अफर्मेटिव होता है, आपको बताया Assertive Sentence दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अफर्मेटिव होता है, एक होता है निगेटिव होता है। तो यदि Assertive Sentence अफर्मेटिव होता है तो उनको इंटरोगेटिव में बदलने पर वह निगेटिव सेंटेंस बन जाता है। मीन्स अगर आपका अस-, अ, जो है अवसर, अ, Assertive Sentence में अफर्मेटिव सेंटेंस दिया हुआ है तो जब आप उसे Interrogative Sentence में चेंज करेंगे, बदलेंगे, तो वह किसमें बदल जाएगा, निगेटिव सेंटेंस में बन जाता है। मीन्स उसे निगेटिव सेंटेंस में बना देते हैं। तो इस निगेटिव सेंटेंस में बनाएँगे तो जाहिर सी बात है हम उसके किसका प्रयोग करेंगे, नॉट का प्रयोग करेंगे। तो ये आपका एक कॉन्सेप्ट बना लो, अगर अफर्मेटिव है तो निगेटिव में बदल देना है और निगेटिव होगा तो उसे अफर्मेटिव में बदल देना होता है, ये इंटरचेंज करना होता है, ये इस प्रकार से इंटरचेंज करना होता है। तो अभी हम एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझा देंगे। अभी बस जितना नियम समझा रहे हैं उस नियम को एक बार ऊपरी ढंग से समझने की कोशिश करो, फिर उसके बाद उदाहरण के माध्यम से जो है और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो प्यारे बच्चे ये हो गया। रूल नंबर थर्ड में देखिए हमने वही लिखे हुए होंगे, यदि Assertive Sentence निगेटिव है तो, मींस Assertive Sentence अगर निगेटिव है तो इंटरोगेटिव में बदलने पर वह अफर्मेटिव सेंटेंस हो जाता है। जाहिर सी बात वही हमने बताया, अगर निगेटिव है तो उसे किसमें बदल देंगे, अफर्मेटिव में बदल देंगे। अगर अफर्मेटिव है तो उसे किसमें बदल देते हैं, निगेटिव में बदल देते हैं। दोनों को एक दूसरे में जो है एक्सचेंज करना है, मीन्स अफर्मेटिव है तो निगेटिव में बदल देना है, निगेटिव है तो उसे अफर्मेटिव में बदल देते हैं। अर्थात यहाँ पे देखिए, अर्थात उसमें आई हुई निगेटिव शब्द जैसे नॉट आदि हटा दिए जाते हैं। अगर आपका जो है निगेटिव सेंटेंस दिया हुआ है तो उसमें जो निगेटिव वाले शब्द होते हैं उन्हें क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, और इसके साथ साथ नेबर के स्थान पर ईवल लगा देते हैं। प्यारे बच्चे बात समझने की कोशिश करना, नेबर आपका कौन सा शब्द है, नेबर आपका निगेटिव शब्द है। निगेटिव शब्द है तो आपको अगर आप अफर्मेटिव में से चेंज कर रहे हैं, अफर्मेटिव में चेंज कर रहे हैं तो आपका क्या हो जाएगा, नेबर किसमें चेंज हो जाएगा, ईवर में चेंज हो जाएगा। तथा नो के स्थान पर एनी हो जाता है। मीन्स जो आपका नो आता है, नो को किसमें रिप्लेस कर देते हैं, एनी में कर देते हैं। चूँकि आपका नो निगेटिव शब्द होता है, निगेटिव शब्द को किसमें बदल देंगे, एनी में बदल देंगे, ये आपका पॉजिटिव शब्द होता है। तो सिंपल सी बात है, अगर नेबर आया हुआ है तो हमें चूँकि पॉजिटिव शब्द लाने होते हैं, तो पॉजिटिव शब्द लाने हैं तो नेबर का क्या हो जाएगा, ईवर हो जाएगा। और नो आया हुआ है तो नो को किसमें चेंज कर देते हैं, एनी में चेंज कर देते हैं। तो प्यारे बच्चे अभी तक जो हमने कॉन्सेप्ट बताए हुए हैं उस कॉन्सेप्ट को एक बार मेमोराइज करने की कोशिश करना। हमने पहला रूल बताया, पहला रूल बताया कि यदि कोई सहायक क्रिया है तो उसे सहायक क्रिया को पहले रख देंगे, पहला नियम। दूसरा जो है अफर्मेटिव सेंटेंस है तो उसे निगेटिव बदल देंगे, मीन्स इंटरगेटिव का निगेटिव सेंटेंस बना देते हैं। अगर निगेटिव सेंटेंस है तो उसे कैसे बदल देंगे, अफर्मेटिव सेंटेंस में बदल देते हैं। मीन्स एक्सचेंज करना होता है, हमने आपको समझा दिया एक्सचेंज करना होता है। तो अब प्यारे बच्चे हम लोग उदाहरण की तरफ बढ़ते हैं, उदाहरण की तरफ चलेंगे। ये सारे जो तीनों नियम हमने बताए हुए हैं, एक एक नियम का आपको व्याख्या हो जाएगा, कहीं कोई समस्या दिक्कत परेशानी नहीं होगी। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग उदाहरण की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ समझने की कोशिश करना, हमने एग्जाम्पल लिखे हुए हैं। Assertive Sentence जब से हमने लिखा हुआ है, Tagore was a great poet. प्यारे बच्चे बात समझने की कोशिश करना, हमने एक Assertive Sentence लिखा हुआ है। Assertive Sentence आपका दोनों हो सकता है, अफर्मेटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है। इस बात को दिमाग में घुसा लो, ठीक है, कि हमने Assertive Sentence के बारे में इसलिए पहले डेफिनेशन बता दिया कि Assertive Sentence होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, वो अफर्मेटिव भी होते हैं, निगेटिव भी होते हैं। तो इसलिए इस बात को दिमाग में बनाए रखो। तो यहाँ पर अफर्मेटिव वाला है, तो Assertive Sentence अगर दिया हुआ है Tagore was a great poet, Tagore क्या थे, एक महान लेखक थे। अब इसे बनाना है आपको बिना अर्थ परिवर्तित किए हुए, बिना अर्थ परिवर्तित किए हुए इसे किसमें बदलने हैं, transformation करना है Interrogative Sentence में। अब बात समझने की कोशिश करना, यहां बात इंपॉर्टेंट बात आती है। अब हमने क्या कहा, पहला नियम बताया कि आपने हेल्पिंग वर्ब जो है, जो वाक्य में हेल्पिंग वर्ब है, उस हेल्पिंग वर्ब को आपको क्या करना है, पहले रख देना है। अब Tagore was, was Tagore was a great poet में हेल्पिंग वर्ब आपको क्या दिख रही है, वाज दिख रही है। तो प्यारे बच्चे वाज अगर हेल्पिंग वर्ब आपको दिख रही है तो वाज को आप क्या कर दो, क्या कर दोगे, पहले रख दोगे। तो हमने देखिए Interrogative Sentence में वाज को पहले रख दिया। उसके बाद वाज टैगोर। अब उसके बाद ऊपर वाला सेंटेंस अफर्मेटिव में था, Tagore was a great poet, ऊपर वाला सेंटेंस कैसा है, अफर्मेटिव में है। और अफर्मेटिव में सेंटेंस हो तो हमने आपको क्या नियम बताया कि आपने उसे इंटरगेटिव के नेगेटिव में बदल देना है। तो निगेटिव में बदलेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, नॉट हो जाएगा। तो was Tagore not a great poet, क्या टैगोर एक महान कवि नहीं थे? तो प्यारे बच्चे बात समझने की कोशिश करना, अगर आपसे कोई पूछ रहा, पू-, कह दिया कि Tagore was a great poet, Tagore एक महान कवि थे, तो अगर उसी बात को आपको कहना हो तो आप क्या कहोगे कि क्या टैगोर एक महान कवि नहीं थे, मीन्स महान कवि थे। आप उल्टा बोलते हो ना, जब भी आपसे कोई पूछता है, किसी संदर्भ में बात करता है, तो अगर आप उसका जवाब वही देना चाहते हो, मीन्स पूछना चाहते हो, तो आप उसका उल्टा करके पूछते हो ना। जैसे कोई कह दिया Tagore was a great poet, Tagore जो है एक महान लेखक थे, तो आप क्या करोगे कि was Tagore not a great poet, क्या टैगोर एक महान लेखक नहीं थे? तो मीन्स इसका उत्तर क्या आ जाएगा, मीन्स हाँ वो थे। इसका उत्तर मीन्स आप किसी, कोई किसी से इसी वाक्य को आप कहोगे क्या एक टैगोर महान लेखक नहीं थे, तो मीन्स वह महान लेखक थे, तभी तो आप इस तरह से कर रहे हो। आप निगेटिव सेंस के रूप में उसे निगेटिव शब्दों के माध्यम से पूछते हो, तभी आपका पॉजिटिव जो है पॉजिटिव रिजल्ट निकलता है ना। तो वही यहाँ पर कॉन्सेप्ट है। उस कॉन्सेप्ट को अगर आपने दिमाग के बना लिया तो आपको कोई समस्या परेशानी, दिक्कत होने वाली नहीं है। तो Tagore was a great poet का क्या हो जाएगा? Was Tagore not a great poet. आप इस कॉन्सेप्ट पे भी समझ लीजिए कि ये तो नॉर्मली सेंस में जब हम प्रयोग करते हैं, वाक्य में बोलते हैं, जैसे कोई बच्चा रो रहा है, अगर कोई बच्चा रो रहा है तो हम उसे क्या कहेंगे? क्या आप कोई बच्चा रो नहीं रहा है? तो मीन्स कोई बच्चा रो रहा है, तभी तो हमने कहा क्या कोई बच्चा रो नहीं रहा है, तो मीन्स वो रो रहा था, तो हमने उसे किस, किसमें पूछा कि निगेटिव में पूछा, तो हमने क्या कोई बच्चा रो नहीं रहा है, तो मीन्स कोई बच्चा रो रहा है, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? कोई बच्चा रो रहा है। तो इसलिए हमने इस प्रकार से वाक्य पूछते हैं और इसी कॉन्सेप्ट के आधार पे यहाँ सारे नियम बनाए गए हैं। तो यहाँ पर आपका क्या हो गया, इसीलिए आपका क्या हो गया, was Tagore not a great poet. तो ये अफर्मेटिव था तो हमने नेगेटिव शब्द यूज कर दिए और आपका इंटरगेटिव शब्द को पहले ला दिए। इस नियम को अगर आपने समझ गए तो इसी के आधार पे पाँचों नियम जितने बताएँगे सभी को इसी के आधार पे कर सकते हो और अन्य तरीकों से भी आप कर सकते हो। अन्य तरीकों के बारे में बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन इस नियम को एकदम दिमाग में सेट कर लो। अफर्मेटिव है तो निगेटिव में बनाना है, क्वेश्चन वर्ड को आ, जो भी आपका हेल्पिंग वर्ब है उसे पहले रखना है, क्योंकि आप इंटरगेटिव बना रहे हैं तो इसे हेल्पिंग वर्ब को पहले रखना है। इस कॉन्सेप्ट को दिमाग में बना लो, फिर आपको आपको कोई समस्या किसी में भी दिक्कत नहीं होगी। इसके कॉन्सेप्ट के आधार पर आप कोई भी बना सकते हो। अब हम लोग बढ़ते ही प्यारे बच्चे आगे बढ़ते हैं, दूसरे एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरे एग्जाम्पल में समझने की कोशिश करते हैं और दूसरे एग्जाम्पल में चलने से पहले जो नीचे दिख रहा है यूट्यूब ना Diamondacademyclasses, सभी प्यारे बच्चे वीडियो को शेयर जरूर कर देना, ये आपकी जिम्मेदारी है। हम अपनी जिम्मेदारी पूरी ईमानदारी से निभा रहे हैं, इसलिए आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि सभी बच्चों तक आपको क्या करना है, वीडियो को शेयर करना है। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग आगे बढ़ते बढ़ जाते हैं, अगले एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल आपका क्या दिए हुए हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों हमने लिखे हुए हैं Assertive Sentence में he will never forget my kindness, he will never forget, वह कभी नहीं भूल सकता है, माई माई काइंडनेस मीन्स मेरी उदारता, मेरी दयालुता, मेरी दयालुता वह कभी भूल नहीं सकता है। तो प्यारे बच्चे बात समझने की कोशिश करना, नेवर मीन्स कभी नहीं भूल सकता है, आप कभी नहीं भूल सकता है। मैं सेंटेंस आपको क्या दिए हुए हैं, निगेटिव सेंटेंस दिए हुए हैं, तो जाहिर सी बात है इसे किसमें बदलोगे, अफर्मेटिव सेंटेंस बदलोगे। और आपके जो सहायक क्रिया दिया हुआ होगा उस सहायक क्रिया को आप पहले रखोगे। तो भैया सहायक क्रिया विल था, विल को आपने पहले रख दिया तो क्या हो गया, विल हो गया, ही हो गया। हमने नेवर को परिवर्तित करने के लिए आपको नियम बताए हुए थे, तो नेवर को आप किसमें परिवर्तित करते हैं, ईवर में परिवर्तित करते हैं, तो आपका क्या हो जाएगा, will he ever forget my kindness हो जाएगा। सिंपल सा आपका हो जाएगा will he ever will he ever forget my kindness हो जाएगा। कैसे हो गया, क्योंकि आपने जो है इसे बदलने के लिए हमने नियम बताए हैं, आप जो है पहले हेल्पिंग वर्ब रखोगे, फिर उसके बाद नेवर को ईवर में चेंज करोगे, जो नकारात्मक शब्द है उसे सकारात्मक शब्द में बदलेंगे, तो आपका क्या हो जाएगा, will he ever forget my kindness, क्या वह मेरी ईमानदारी जो है काइंडनेस मीन्स दयालुता को कभी भूल सकता है। तो यहाँ पर हम भूल सकेगा क्योंकि विल है, भूल सकेगा, तो हमने वहाँ पर मीन्स नहीं भूल पाएगा। मीन्स बात समझने की कोशिश करना, अगर आपने आपसे आपने कहा he will never forget my kindness, में वह मेरी ईमानदारी उदारता को जो है काइंडनेस दयालुता को कभी नहीं भूल पाएगा। तो मीन्स क्या वह कभी भूल पाएगा? आप कहोगे, यही कहोगे ना कि कभी नहीं भूल पाएगा। क्या अगर दूसरे रूप में कहोगे तो आप यही कहोगे ना क्या वह मेरी जो है उदारता को मीन्स काइंडनेस दयालुता को क्या कभी भूल पाएगा? तो मीन्स नहीं भूल पाएगा। तो इसलिए आपने Interrogative Sentence में कहा लेकिन अर्थ परिवर्तित नहीं हुआ, इसलिए आपका क्या हो गया, will he ever forget my kindness. आप इसका हिंदी अर्थ समझने की कोशिश करना, आपके सारे कॉन्सेप्ट, सारी दुविधा, सारी दिक्कतें दूर हो जाएंगी, आपको कहीं कोई समस्या नहीं होने वाली है। तो इसलिए बार बार इसके हिंदी अर्थ का फोकस करना, ठीक है। ये हो गया। अगला आपका दिए हुए हैं, the teacher asked Priya to be a good girl, means teacher ने प्रिया से कहा to be a good girl, वह कैसी लड़की है, एक अच्छी लड़की है। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर बात समझने की कोशिश करना, किस टेंस में है यहाँ, asked, asked means past indefinite tense है, और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में आपको पता है कि आप जो है उसमें हेल्पिंग वर्ब खोजेंगे तो हेल्पिंग वर्ब क्या होगा, वर्ब की सेकेंड फॉर्म दिया हुआ है, तो आपका निगेटिव और इंटरोगेटिव में डिड का प्रयोग करते हो तो जाहिर सी बात है आप यहाँ पर क्या लगा दोगे, डिड का प्रयोग कर दोगे। तो क्या हो जाएगा, did the teacher not ask Priya to be a good girl. तो आपका क्या हो गया, did the teacher not ask. Not ask क्यों किए, क्योंकि आपको पता है कि सेंटेंस किसमें किसमें हमें बनाने हैं, आपका निगेटिव सेंटेंस में ऊपर वाला अफर्मेटिव सेंटेंस दिया था तो नीचे क्या कौन से वाक्य बनाने हैं, निगेटिव सेंटेंस बनाने हैं। तो क्या हो जाएगा, did the teacher not ask Priya to be a good girl हो जाएगा। सिंपल हो गया, did the teacher not ask Priya to be a good girl. ये आपका Interrogative Sentence में कन्वर्जन हो गया, परिवर्तित हो गया। तो प्यारे बच्चे ये आपके कुछ नियम थे जो बेहतरीन से नियम थे, सटीक से नियम थे। इसी नियम के आधार पे सारे आपके होंगे, लेकिन कुछ और ढंग से भी परिवर्तित कर सकते हैं आप, उसे अगले नियम में कुछ बताएंगे आपको। जैसे यहाँ पर हमने एक एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, Assertive Sentence में हमने लिखा हुआ है no one knows you, means कोई भी आपको नहीं जानता है, नो वन नोज you, कोई नहीं आपको जानता है। तो आप क्या करोगे, no one knows, knows means present indefinite tense है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सहायक क्रिया खोजोगे तो do does आएगा, और एनी की वजह से, एनी वन की वजह से आप डज का प्रयोग करोगे तो क्या हो जाएगा, does anyone know you हो जाएगा, यस हट जाएगा क्योंकि आपने जो है इंटरोगेटिव में do does का प्रयोग कर दिया तो हट जाएगा, नो यस हट जाएगा। और इसके साथ नो को हमने पर, बताया परिवर्तित किसमें करना है, नो को एनी में परिवर्तित करना है, पीछे हमने बताया हुआ था नो को एनी में चेंज करना है, नेवर को ईवर में चेंज करना है। इस बात को दिमाग में बैठाए रहना, नो को एनी में चेंज करना है, ईवर नेवर को ईवर में परिवर्तित करना होता है, ठीक है। तो क्या हो गया, डज एनीवन नो you हो जाएगा। इसी को आप कह सकते हो who knows you, तुम्हें कौन जानता है। No one knows you means अगर आपने कोई कहा कि कोई भी तुम्हें नहीं जानता है, नो वन नोज you, कोई तुम्हें नहीं जानता है, तो आप इसे इस तरह से कह सकते हो ना, ताना मार सकते हो ना, who knows you, तुम्हें कौन जानता है, मीन्स तुम्हें कोई नहीं जानता है। अगर आप इस तरह से कहोगे who knows you means तुम्हें कौन जानता है, मीन्स तुम्हें कोई जानने वाला नहीं है। अगर आप इस तरह से कहते who Who does not know you means तुम्हें कौन नहीं जानता है। तब आप इसका अर्थ क्या निकालते हैं? मतलब तुम्हें सभी लोग जानते हैं। मतलब आप उल्टा बोलते हो ना, जब किसी को कहते हो तो उल्टा बोलते हो ना। नो वन नोज यू जैसे तुम्हें कोई नहीं जानता है। Who know you means तुम्हें कौन जानता है, मीन्स तुम्हें कोई जानता नहीं है। अगर इसी को कहे होते who does not know you means तुम्हें कौन नहीं जानता है, तो तब क्या हो जाता है, मीन्स तुम्हें सभी लोग जानते हैं। तो प्यारे बच्चे इस बात को, इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करना। ये आपके कुछ जो है शानदार से कॉन्सेप्ट होते हैं जिसकी वजह से आप सारे कर लेंगे, कहीं कोई समस्या किसी में दिक्कत नहीं होगी। अब हम लोग अगले नियम की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ तक उम्मीद करते हैं आपको कोई समस्या दिक्कत नहीं हुई होगी। तो हम लोग अगले में बढ़ते हैं, अगले नियम की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर प्यारे बच्चे बात समझने की कोशिश करना, रूल नंबर फोर है। मीन्स तीन नियम आपके हो गए, चौथे नियम की तरफ बढ़ते हैं। चौथे में क्या दिए हुए हैं, Assertive sentence में यदि सब्जेक्ट के स्थान पर everybody, nobody, no one, none हो तो उसके स्थान पर हु का भी प्रयोग कर सकते हैं। प्यारे बच्चे बात समझने की कोशिश करना, Assertive sentence में यदि सब्जेक्ट के स्थान पे क्या दिया हुआ हो, एवरीबॉडी दिया हुआ हो, नोबॉडी दिया हुआ हो, नो वन दिया हुआ हो, नन दिया हुआ हो, तो उसके स्थान पर हु का भी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे अभी आपने नो वन दिया हुआ था तो आपने किसका प्रयोग किया था, हु का प्रयोग किया हुआ था। उसी को हमने यहाँ पर नियम बना दिए हुए हैं, नियम बना दिए हुए हैं तो क्या हो गया, Assertive sentence में यदि सब्जेक्ट के स्थान पर क्या दिया हुआ हो, एवरीबॉडी दिया हुआ हो, नोबॉडी दिया हुआ हो, नो वन दिया हुआ हो, नन हो, तो उसके स्थान पे आप किसका प्रयोग कर सकते हैं, हु का प्रयोग कर सकते हैं। प्यारे बच्चे यहाँ पर उदाहरण के माध्यम से समझने की कोशिश करना, एकदम बेहतरीन उदाहरण आपको दे रहे हैं। Everybody likes to become great means सभी लोग पसंद करते हैं ग्रेट होना मीन्स महान होना, सभी लोग महान होना पसंद करते हैं। तो आप क्या करोगे, एवरीबॉडी को हु में कन्वर्ट कर दोगे, तो आपका बाकी सभी नियम पुराने नियम होंगे। बाकी पुराने नियम में से जैसे क्या हो जाएगा, अफर्मेटिव है तो निगेटिव हो जाएगा, निगेटिव है तो अफर्मेटिव हो जाएगा, वो बाकी पुराना नियम रहेगा। तो क्या हो जाएगा, who does not like to become great means कौन नहीं चाहता है महान होना, मीन्स सभी लोग चाहते हैं। अगर आप ऐसे कोई कह दे कि कौन नहीं चाहता है महान होना, मीन्स सभी लोग महान होना चाहते हैं ना, तभी तो आप उसका वही अर्थ होगा ना। मीन्स अगर किसी कोई किसी को कह रहा है ये बताओ कौन नहीं चाहता हो महान होना, मीन्स सभी लोग चाहते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, who does not like to become great हो जाएगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट इसमें देने की कोशिश करेंगे। Every everybody likes to become great है, अफर्मेटिव है तो यहाँ पर निगेटिव बनाएंगे। निगेटिव में करेंगे क्या, अगर एवरीबॉडी दिया हुआ है तो आप हु से लिख सकते हैं। हु से लिखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हु डज not, क्योंकि लाइक्स था, लाइक्स था मींस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस था, उसका निगेटिव क्या हो जाता है, डू नॉट, डज नॉट लगाते हैं, तो यहाँ पर जो है क्या हो जाएगा, डज नॉट हो जाएगा। Who does not like to become great हो जाएगा। प्यारे बच्चे ये आपका हो गया। दूसरा हम लोग इसे इस तरह से भी बना सकते हैं, जो आपका रामबाण हमने पहले से आपको दिया हुआ है, ऊपर शुरुआत में जो दिए हुए हैं, आप सहायक क्रिया को पहले कर देंगे। तो सहायक क्रिया को कैसे करेंगे, does everybody not like to become great means आप अगर परिवर्तन एवरीबॉडी को नहीं करना चाहते हैं तो बिल्कुल ना करिए। तो क्या हो जाएगा, Does everybody not like to become great, क्या सभी व्यक्ति जो है महान होना नहीं चाहते हैं? मीन्स सभी लोग चाहते हैं। अगर हमने हमने आपसे कहा क्या सभी लोग महान होना नहीं चाहते हैं, तो आप कहोगे कि नहीं सभी चाहते हैं, तो अफर्मेटिव में आपने उत्तर दिए ना तब, तो सिंपल सी बात है। इसीलिए हमने अफर्मेटिव रहता है तो निगेटिव में बदलते हैं, निगेटिव रहता है तो अफर्मेटिव में बदलते हैं। उम्मीद करते हैं प्यारे बच्चे ये आपको नियम समझ में आ गया। आप हु से भी कर सकते हैं, नहीं मन आपका कर रहा है तो आप बिल्कुल ना करिए, आप जो पुराना नियम बताए हुए हैं उस नियम के आधार पे कर सकते हैं, कोई दिक्कत समस्या परेशानी होने वाली नहीं है। प्यारे बच्चे उम्मीद करते हैं आपको ये नियम अच्छे से समझ में आ गया होगा। हु का किस प्रकार से प्रयोग करना होता है। हु का प्रयोग कब कर सकते हो? जब एवरीबॉडी दिया हुआ हो, नो बॉडी दिया हुआ हो, नो वन दिया हुआ हो, नन दिया हुआ हो सब्जेक्ट, तो उसके स्थान पे हु का प्रयोग करते हैं। तो प्यारे बच्चे ये हो गया आपका। और पुरानी नियम भी आप लगा सकते हो, जैसे हमने नीचे लगे लगाए हुए, नीचे परिवर्तित किए हुए हैं। और इसी तरह से जो इसके पहले उदाहरण दिए थे उसमें भी हमने यही काम किया था, पुराने नियम को भी लगाए हुए थे, ये जो नया नियम था वो वाला कॉन्सेप्ट उसे भी लगाए हुए थे। उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ गया होगा, कहीं कोई दिक्कत समस्या परेशानी नहीं हुई होगी। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, रूल नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं, मीन्स इसके अंतिम नियम की तरफ बढ़ते हैं, इस Assertive Sentence से, से Interrogative Sentence बनाने के अंतिम नियम की तरफ बढ़ते हैं। देखते हैं अंतिम नियम क्या है। और अंतिम नियम के चलने से पहले जो नीचे जो है यूट्यूब दिख रहा है ना Diamond Academic Classes, अगर सब्सक्राइब नहीं करो तो तुरंत ही धनाधन सब्सक्राइब कर लो, बटनिया को धनाधन दबा लो, ठीक है। और वीडियो को शेयर नहीं की हो तो दो चार लोग में शेयर करके आ जाना। अब चलते हैं प्यारे हम लोग लास्ट नियम की तरफ बढ़ते हैं, इसके अंतिम नियम की तरफ देखते हैं क्या है आपका। यहाँ पे देखिए प्यारे बच्चों, अब अभी एक, एक एग्जांपल, एक दो एग्जांपल और देख लेते हैं, फिर इसका आपका, आपका रूल नंबर फाइव पे चलते हैं। एक एग्जांपल हमने और लिखे हुए हैं यहाँ पर, everyone knows Deepika Padukone, means सभी लोग किसको जानते हैं? दीपिका पादुकोण को सभी लोग जानते हैं ना, सभी जानते हैं ना दीपिका पादुकोण कौन है? जानते हैं कि नहीं जानते हैं? कुल जानते होंगे, लड़का लोग तो कुल जानते होंगे दीपिका कौन है, दीपिका पादुकोण कौन है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों इसका हमने Interrogative Sentence में अगर बदलेंगे तो कैसे बदल जाएंगे? हमने आपको बताया एवरीवन दिया हुआ तो आप जाहिर सी बात है किसका प्रयोग करेंगे, हु, हु में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, नोज था मींस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस था तो क्या हो जाएगा, who does not know हो जाएगा, क्योंकि अब आप इसे Interrogative Sentence बना दिए हुए हो तो क्या हो जाएगा, who does not know Deepika Padukone हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप हु का प्रयोग करके यहाँ पर बना सकते हैं। और दूसरा कॉन्सेप्ट आपका क्या हो जाएगा, जो हमने रामबाण औसत बताई हुई है आपका, डज एनीवन, एनीवन, एवरीवन था तो एनीवन हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, does anyone not know, know Deepika Padukone, क्या कोई दीपिका पादुकोण को नहीं जानता है? तो मैं सभी लोग दीपिका पादुकोण जानते हैं, आपका उत्तर मिल जाएगा नहीं सभी लोग जानते हैं। अगर पूछती है कि क्या कोई दीपिका पादुकोण को नहीं जानता है तो कहो कि नहीं सभी लोग जानते हैं, इसका मतलब हो जाएगा। तो प्यारे बच्चे ये आपका कॉन्सेप्ट था, रूल नंबर फोर का कॉन्सेप्ट था। तो अब हम लोग चलते हैं रूल नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। उम्मीद करते हैं आपको उसमें कहीं कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी। तो हम लोग चलते हैं रूल नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं पांचवा नियम क्या है। पांचवा नियम क्या कहता है, रूल नंबर फाइव यहाँ पर देखने की कोशिश करिए प्यारे बच्चों, आपका इसे समझने की कोशिश करिए, ये आपका अंतिम नियम है। कभी-कभी Assertive से Interrogative Sentence बनाते समय सेंटेंस का प्रारंभ भाव के अनुसार वाई, what, when, how आदि से करते हैं।
अगर सेंस के अकॉर्डिंग आपको जरूरत पड़ रही है तो वाई का भी प्रयोग कर सकते हो, वाट का भी प्रयोग कर सकते हो, वेन का भी प्रयोग कर सकते हो, हाउ का भी प्रयोग कर सकते हो, अगर जरूरत पड़ रही है। इस बात को कोशिश समझने की कोशिश करना, अगर जरूरत पड़ी तो आप उस तरह से भी परिवर्तित कर सकते हो, नहीं तो अगर नहीं मन कर रहा है आपको परिवर्तित करने का तो जो पुराने नियम हमने बताए हुए हैं उस नियम के अनुसार लगाओगे तो बिल्कुल आपका सही होगा। यहाँ पर समझने की कोशिश करना, जैसे हमने Assertive Sentence लिखे हुए हैं, it is no good to help this poor man, means यह अच्छा नहीं है कि इस गरीब व्यक्ति का क्या किया जाए, मदद किया जाए। मीन्स इस गरीब का जो मदद किया जाए या कोई अच्छा नहीं है, तो वही हमने लिखा है। यहाँ वाट का भी प्रयोग कर सकते हो, what good is it to help this poor man, means इस व्यक्ति, इस गरीब व्यक्ति का मदद करने में क्या जो है आ, कोई अच्छा नहीं है। वहां पर नो दिया हुआ था इसलिए हमने क्या कर दिए यहाँ पर, मीन्स यहाँ पर हमने Assertive से बना दिए, मीन्स Assertive मीन्स अफर्मेटिव बना दिए। वहां निगेटिव नो दिया हुआ था, निगेटिव दिया हुआ था ना, तो इसलिए हमने इसमें क्या बना दिए, आपका अफर्मेटिव बना दिए। तो क्या हो गया, what good is it to help this poor man. लेकिन अगर आपका मन कर रहा है कि इस वाट वाले में आपको दिक्कत हो रही है, भाव के अनुसार नहीं निकाल पा रहे, कोई बात नहीं, आप सीधे अपने पुराने नियम को लगाओ तो क्या हो जाएगा, पुराने नियम को लगाओगे तो हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाएगी, is it any good, no किसमें चेंज हो जाएगा, एनी में चेंज हो जाएगा। Is it any good to help this poor man, तो आपने सीधे पुराने नियम को लगाए, पुराने नियम को लगा करके सीधे आपका सटीक हो गया। इसीलिए कहते हैं अगर कोई बात नहीं, अगर आपको ये सारे अतिरिक्त नियम नहीं तैयार हुए, कोई हो रहे हैं तो कोई बात नहीं है, आप पुराने कॉन्सेप्ट को लगाओ, पुराना कॉन्सेप्ट आपका सभी जगह लगेगा और बिल्कुल सही होगा। ठीक है, तो क्या हो गया, is it any good to help this poor man, तो ये प्यारे बच्चे आपका हो गया। जैसे हमने दूसरा सेंटेंस यहाँ पर लिखे हुए हैं, their glow, their glory can never fade, उसकी जो ग्लोरी है वो कभी फेड नहीं हो सकती है, मूर्छित नहीं हो सकती है। मीन्स उसका जो चमक है, ग्लोरी है, चारों, चारों तरफ जो उसकी प्रशंसा हो रही है वो कभी फेड नहीं हो सकती है, कभी धूमिल नहीं हो सकती है। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर बात समझने की कोशिश करना, तो, अ, कभी धूमिल नहीं हो सकती है, तो मीन्स कब धूमिल हो सकती है इसका हो जाएगा। तो when can their glory fade, means उसकी जो है ग्लोरी कब जो है धूमिल होगी, तो मीन्स कभी नहीं धूमिल होगी। और यहाँ पर बात समझने की कोशिश करना, वहां नेवर दिया हुआ था, नेवर दिया हुआ है तो मीन्स आपका किसमें, निगेटिव सेंटेंस में है, निगेटिव सेंटेंस में है तो यहाँ से जाहिर सी बात है आपका अफर्मेटिव सेंटेंस रहेगा, इसलिए हमने नेवर को परिवर्तित नहीं किया, नेवर को हमने यहाँ पर अफर्मेटिव में परिवर्तित कर दिया। When can their glory fade means उसकी ग्लोरी कब जाएगी, मीन्स उसकी ग्लोरी कभी नहीं जाएगी, ठीक है, इसलिए नेवर वाला वाक्य था। तो ये हो गया। अगर नहीं मन कर रहा है आपको कहीं कोई समस्या दिक्कत हो रही है तो सीधे पुराने कॉन्सेप्ट पे आ जाओ। पुराने कॉन्सेप्ट पे आओगे तो क्या हो जाएगा, कैन को आप पहले कर दोगे, जो हेल्पिंग वर्ब है सहायक क्रिया है उसे पहले कर दोगे तो क्या हो जाएगा, can their glory never change हो जाएगा, ईवर में फेड हो जाएगा, can their glory ever fade हो जाएगा। जाहिर सी बात है नेवर को किसमें परिवर्तित कर देना होगा, तब ईवर में परिवर्तित कर देना होगा और सहायक क्रिया को पहले में कर देना होगा, तो क्या हो गया, can their glory ever fade हो जाएगा। तो प्यारे बच्चे इस तरह से हम परिवर्तित करते हैं।
Assertive sentence को Interrogative Sentence में इस तरह से हम परिवर्तित करते हैं। उम्मीद करते हैं ये पांचों नियम बेहतरीन ढंग से आपको समझ में आ गया होगा। आप थोड़ा सा किताब का सहारा लीजिएगा, अगर आप लिखना नहीं चाहते थोड़ा सा किताब का सहारा लीजिएगा, लिख लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, किताब का सहारा लेंगे तो सारे एग्जाम्पल मैंने किताब के माध्यम से उठाने की कोशिश किए हुए हैं ताकि जब आप पढ़ो तो आपको कोई समस्या दिक्कत ना हो। तो प्यारे बच्चे अब हम लोग बढ़ते हैं इंटरोगेटिव से Assertive Sentence में कैसे बदलेंगे। अभी तो आपने सीखा कि Assertive Sentence से इंटरोगेटिव में कैसे बदलते हैं, अब आपको हम बताते हैं कि इंटरोगेटिव Interrogative Sentence से Assertive Sentence में कैसे बदलेंगे। अब हम लोग उस नियम की तरफ बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों उस नियम की तरफ बढ़ने से पहले जो नीचे चैनल का नाम दिख रहा होगा ना, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लेना, बाकी बातें नहीं करेंगे, आप समझते हो कि सर जी क्या कहने वाले हैं। ठीक है, आगे चलते हैं, अगले नियम की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पे बच्चों देखना, Interrogative Sentence को Assertive Sentence में बदलना। अब यहाँ पर नियम आएंगे Interrogative Sentence को Assertive Sentence में कैसे बदलते हैं, अब उसके नियम चलेंगे। अभी तक क्या चले हुए थे, Assertive Sentence को Interrogative Sentence में बदलने के नियम चले थे, अब इसका विपरीत चलेगा। अब इसमें समझने की कोशिश करना, हमने लिखे हुए हैं, इसके भी निम्न दो नियम हैं। इसके कितने नियम हैं, दो नियम हैं। और दो नियम कौन कौन से हैं जल्दी से उसे देख लीजिए। रूल नंबर फर्स्ट देख लीजिए क्या दिए हुए हैं। Interrogative Sentence को Assertive Sentence बनाने के लिए Assertive से Interrogative Sentence बनाने के नियमों का उल्टा कर देते हैं। जो अभी तक आपने नियम पढ़ा हुआ था वो पांचों नियम को उल्टा कर देंगे। मीन्स उल्टा करेंगे तो जिस तरह से आपने जो है Assertive से इंटरोगेटिव बनाए हुए थे उसी सारे नियमों का पालन करते हुए इंटरोगेटिव से Assertive बना देंगे। तो प्यारे बच्चे अब हम लोग उदाहरण का सहारा लेंगे क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं हमने बताया, केवल हमने इतना बताया कि जो अभी आपने नियम पढ़ा उन सारे नियमों को उल्टा कर दीजिए, कर दीजिए तो आपका Interrogative से किस में बदल जाएगा, Assertive में बदल जाएगा। अब यहाँ पर समझने की कोशिश करना, आपका हमने उदाहरण के माध्यम से आपको समझाते हैं कि किस तरह से हमने इसका प्रयोग करने हैं। ये बहुत सरल से होते हैं, अगर आपने उस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लिया है तो इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे हमने Interrogative Sentence में लिखे हुए हैं, can I ever win the first prize, क्या मैं कभी जो है कभी पहला प्राइज जीत सकता हूं। तो प्यारे बच्चे क्या हो जाएगा, आप इसे Assertive में करेंगे तो पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे आई हो जाएगा, कैन आपको उसके बाद आप हेल्पिंग वर्ब लिखोगे तो कैन आपकी हेल्पिंग वर्ब है तो क्या हो जाएगा, आई, I can हो जाएगा। ईवर है, ईवर किस में चेंज हो जाएगा, नेवर में चेंज हो जाएगा, I can never win the first prize हो जाएगा। सिंपल सी बात आपने कर दिया, I can never win the first prize. इसी को हमने इंटरोगेटिव में बनाया था, can I ever, ever win the first prize, क्या मैं कभी जो है फर्स्ट प्राइज जीत सकता हूं, तो मीन्स मैं कभी नहीं जीत सकता हूं, तो ए प्यारे बच्चे आपका हो जाएगा। सिंपल सी बात हो गया आपका। जो सारे नियम लगाए थे आपने उसी का उल्टा कर देना है। सेकंड यहाँ पर एग्जांपल देखने की कोशिश करना, समझने की कोशिश करना। हमने लिखे हुए इज लव नॉट ब्लाइंड, क्या प्यार अंधा नहीं होता है? तो बिल्कुल क्या प्यार अंधा नहीं होता है, तो मीन्स जो है प्यार अंधा होता है। अगर आपसे कोई पूछ दिया क्या क्या प्यार अंधा नहीं होता है, तो आप कहोगे नहीं प्यार अंधा होता है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, आप जो है सब्जेक्ट को पहले लिखोगे, लव आपका क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप जो है हेल्पिंग वर्ब लिखोगे, इज हो जाएगा। उसके बाद नॉट था तो नॉट है तो सिंपल सी बात है, आपको अफर्मेटिव करने हैं, अफर्मेटिव करने हैं तो आपका ब्लाइंड ही हो जाएगा, नॉट हटा देंगे तो क्या हो गया आपका, लव इज ब्लाइंड हो गया, सिंपल सा हो गया, लव इज ब्लाइंड हो गया। तो इस तरह से आपने इंटरोगेटिव से किसमें बदल दिए, Assertive sentence में बदल दिए। एक एग्जांपल के माध्यम से और आपको समझाने की कोशिश करते हैं, और एकदम बेहतरीन सटीक से सारे नियम इसमें है, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसमें जो है आपको कोई दिक्कत की समस्या की कोई बात ही नहीं है। अब जहां जैसे यहाँ पर हमने लिखे हुए हैं, यहाँ पर देखिए आपका इसका एग्जाम्पल भी देखिए, इंटरोगेटिव में हमने लिखा हुआ है, हुआ है who would not like to be rich, means कौन धनी नहीं होना चाहेगा। तो प्यारे बच्चे बात समझने की कोशिश करना, हु आ गया है, हु के लिए हमने बताया है कि एवरीबॉडी होगा, और अफर्मेटिव के लिए एवरीबॉडी होता है, और नो वन नो बॉडी ये निगेटिव के लिए होते हैं, क्योंकि नो वन हो गया, एनी नो, नो बॉडी हो गया, ये सभी क्या होते हैं, निगेटिव शब्द होते हैं। तो आप इसे अफर्मेटिव बना रहे हो क्योंकि ऊपर जो है आपका निगेटिव दिया हुआ था, तो आप अफर्मेटिव बना रहे हो, तो आपका क्या हो जाएगा, एवरीबॉडी, हु चेंज हो गया किसमें, एवरीबॉडी में हो गया। Everybody would like to be rich, क्या हो गया, everybody would like to be rich हो गया। सिंपल सी बात होगी, आपने इसे किसमें चेंज कर दिया, everybody would like to be rich में चेंज किया। क्यों किया, आपको उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा आपने ऐसा परिवर्तन क्यों किया। ठीक है, क्योंकि हु को हमने आपको बताया था कि हु को एवरीबॉडी में चेंज करना है, तो आपने कर दिया everybody would like to be rich. Not ऊपर था तो हमने यहाँ नॉट हटा दिए, क्योंकि आपको पता है कि आप विपरीत करते हो। ये प्यारे बच्चे बात हो गई, जैसे आपको कोई काम कहा जाता है करने के लिए तो आप ढंग का कभी काम करते, कोई उल्टा काम करते हो ना, तो वही यहाँ पर उल्टा वाला कॉन्सेप्ट ध्यान में बनाए रखना, कोई समस्या दिक्कत नहीं होगी। आगे चलते हैं, इसके अंतिम एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों आपका दिया हुआ लास्ट एग्जांपल देखिए आपका Interrogative Sentence में लिखे हुए when can the patriots die, means patriot जो देशभक्त हैं कब मर सकते हैं, मींस वे कभी नहीं मर सकते हैं। क्या हो जाएगा, पैट्रियट्स कभी नहीं मरेंगे, तभी तो वहां पर अफर्मेटिव दिया हुआ है। अगर अफर्मेटिव दिया हुआ है इंटरोगेटिव में तो आप जाहिर सी बात है यहाँ निगेटिव लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, दी पैट्रियट्स कैन नेवर हो जाएगा, जो नेवर हो जाएगा, नेवर डाई मींस कभी नहीं मरेंगे, तो क्या हो गया, the patriots can never die हो गया। सिंपल सी बात है, वहां पर आपका जो वाक्य होते हैं उसके आप यहाँ पर विपरीत लिखते हैं। तो प्यारे बच्चों उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, कहीं कोई समस्या दिक्कत नहीं हुई होगी। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं अगला इसका नियम कौन से है। मीन्स हमने आपको बताया था इसके दो नियम है, तो एक नियम आपका कंप्लीट हुआ, अगले दूसरे नियम की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं इसका दूसरा नियम क्या है। और दूसरे नियम पे चलने से पहले देखिए नीचे कुछ लिखा हुआ होगा, चैनल का जब भी चैनल का नाम दिख जाए ना समझ जाना सर जी क्या कहने वाले हैं। ठीक है, तो प्यारे बच्चों अब हम लोग लास्ट एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं, अंतिम जो है नियम की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं उसका क्या होगा।
यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चों, समझने की कोशिश करना, हमने रूल नंबर टू लिखे हुए हैं। इसमें लिखे हुए हैं कुछ Interrogative Sentence निम्न विशेष परिवर्तन करके Assertive Sentence बनाते हैं, ब-, बनाते हैं। मीन्स कुछ आपके Interrogative Sentence होते हैं जिन्हें कुछ विशेष परिवर्तन के द्वारा आप किसमें बनाते हैं, Assertive Sentence में बनाते हैं। अब हम लोग इसके एग्जाम्पल के माध्यम से सम-, अ, चलेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से हमने प्रयोग करके इसका बनाए हुए हैं। यहाँ पर कोई नियम कानून नहीं काम करेगा, बस कुछ आपको बेहतरीन सटीक सी ट्रिक बताएँगे जिसके माध्यम से आप कोई भी वाक्य होगा उसके भाव के अनुसार आप देख करके उसे परिवर्तित कर सकते हैं। तो जल्दी से हम लोग उदाहरण की तरफ बढ़ते हैं। जैसे आपका पहला एग्जाम्पल दिए हुए हैं, पहला एग्जाम्पल दिए हुए हैं what if you do not help me, means what if, तब क्या होगा, if you do not help me, यदि आप मदद मेरी नहीं करते हैं, यदि आप मेरी मदद नहीं करते हैं तब क्या होगा, मीन्स कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, it does not matter, यह कोई बात नहीं है। If you don't help me, यदि आप मेरी मा-, अ, मदद नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं है। तो it does not matter हमने अपने मन से प्रयोग किए हुए हैं। It does not matter, कोई बात नहीं है। If you do not help me, यदि आप मेरी मदद नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं है। सिंपल सी बात है, ऊपर दिया था what if means क्या है, you do not help me, यदि आप मेरी मदद नहीं करते हैं तो means it does not matter, ये कोई बात नहीं है। If you do not help me, यदि आप मेरी मदद नहीं करते हैं। तो आपने यहाँ पर किसका प्रयोग किया, it does not matter का प्रयोग किया। अब जैसे यहाँ पर दूसरा वाक्य दिए हुए हैं, दूसरे वाक्य को देखिए, यहाँ समझने की कोशिश करिए, दो तीन एग्जाम्पल में सारी चीजें समझाने की कोशिश किए हुए हैं। आप यहाँ पर Interrogative Sentence आपको दिख रहा होगा। Interrogative Sentence देखिए क्या दिया हुआ है दूसरा वाला, why waste time in the fruitless occupation. इस जो है फ्रूटलेस मीन्स जिसमें कोई फायदा नहीं हो रहा है, फ्रूटलेस मीन्स जिसमें फायदा ना हो रहा हो, इस जिसमें फायदा नहीं हो रहा है ऑक्यूपेशन मीन्स व्यवसाय में क्यों टाइम वेस्ट किया जाए, वाई वेस्ट टाइम, क्यों समय की बर्बादी किया जाए, इन दिस फ्रूटलेस ऑक्यूपेशन, इस जो है, अ, बिना फायदे के व्यवसाय में क्यों अपना समय वेस्ट किया जाए, मीन्स बर्बाद किया जाए। अब क्या हो जाएगा, इट इज एक्सट्रीमली फुलिश, हमने क्या लिखा हुआ है, यह अत्यंत मूर्खता होगी, to waste time in this fruitless occupation, इस जो है ऑक्यूपेशन में क्या करना, अपना समय वेस्ट करना क्या होगा, मूर्खता होगा। आप ध्यान देना, ऊपर वाले क्या नीचे वाले का कोई अर्थ में परिवर्तन तो नहीं हुआ है ना। Why waste time in this fruitless occupation, क्यों इस जो है, अ, जो, जो फायदा नहीं दे रहा है ऑक्यूपेशन व्यवसाय में क्यों अपने समय की बर्बादी की जाए। तो जाहिर सी बात है, ऊपर वाले में क्या कॉन्सेप्ट आपका यूज हुआ था, मीन्स जो है समय की बर्बादी हो रही थी, क्यों समय की बर्बादी किया जाए, तो मीन्स यह मूर्खता होगी ना, अगर उसमें हम समय की बर्बादी कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है वह मूर्खता होगी। तो हमने Assertive में से किस तरह से बदल देने हैं, आपका हो जाने क्या है, it is extremely foolish to waste time in this fruitless occupation हो जाएगा। सिंपल सी बात है, हमने किसका प्रयोग कर दिए, इट इज एक्सट्रीमली फुलिश, भाव के अकॉर्डिंग प्रयोग किए हुए हैं। आप भाव के अकॉर्डिंग दो तीन कॉन्सेप्ट याद रख लो, इट इज एक्सट्रीमली फुलिश याद रख लो और आपका इट डज नॉट मैटर याद रख लो, दो तीन चीजें कॉन्सेप्ट याद रख लो, आपका जो है आसानी से कहीं भी अगर इस तरह से वाक्य आ जाए तो आप भाव के अनुसार समझ करके आप उसका प्रयोग कर लेंगे। प्यारे बच्चे, अब लास्ट एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं अंतिम एग्जाम्पल क्या है। आज की क्लास का भी ये अंतिम एग्जाम्पल है।
अंतिम एग्जाम्पल समझने की कोशिश करिए, हमने क्या लिखे हुए हैं, why waste time in reading trash. Trash means होता है फालतू का मैटर, मीन्स फालतू की चीजें, फालतू की चीजें के पढ़ने में हम लोग क्यों अपना समय वेस्ट करें, तो मीन्स यह मूर्खता होगी। अगर हम फालतू की चीजों में अपना समय वेस्ट कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है वह मूर्खता होगी। तो क्या हो गया, it is extremely foolish to waste time in reading हो जाएगा। सिंपल हो गया, it is extremely foolish, यह अत्यधिक मूर्खता है, to waste time in reading means reading trash. Trash हमने शायद यहाँ पर नहीं लिखे हुए हैं, रीडिंग ट्रेस कर लेना। लास्ट वाले में Assertive Sentence जो हमने लिखे हुए लिख देते हैं। अच्छा, हमने यहाँ पर देखिए आपका ट्रेस लिख दिए हुए हैं, तो क्या हो गया, it is extremely foolish, या अत्यधिक मूर्खता होगी, to waste time in reading trash means फालतू को चीजों को पढ़ने में अपने समय की बर्बादी करना अत्यधिक मूर्खता होगी। ऊपर वाले में वाक्य में भी वही दिया था, why waste time in reading trash means क्यों मूर्खता किया जाए, क्यों अपना समय बर्बाद किया जाए इन रीडिंग ट्रेस मीन्स फालतू की चीजों को पढ़ने में, फालतू की चीजों को पढ़ने में क्यों अपना समय बर्बाद किया जाए, मीन्स बर्बाद समय नहीं करना है, तो यह मूर्खता होगी, जाहिर सी बात है। It is extremely foolish to waste time in reading trash हो जाएगा। सिंपल सी बात है, सिंपल सा आपका यहाँ पर कॉन्सेप्ट लॉजिक हमने यूज किया। तो उम्मीद करते हैं प्यारे बच्चे ये आपको एग्जांपल अच्छे से समझ में आ गया होगा, कहीं कोई दिक्कत समस्या नहीं हुई होगी। तो इस तरह से प्यारे बच्चों आज की क्लास यहीं पर कंप्लीट करते हैं। आज की क्लास में हम लोग हम लोगों ने देखा कि इंटरचेंज कैसे करते हैं, मीन्स आपस में अदला बदली कैसे करते हैं, Assertive Sentence को Interrogative Sentence में कैसे बदलते हैं और Interrogative Sentence को Assertive Sentence में कैसे बदलते हैं, इसके हमने सारे नियम बताए हुए हैं। अब थोड़ा सा आप किताब का सहारा लीजिएगा, कुछ उसे सॉल्व करिएगा, जो इसका एक्सरसाइज का पॉइंट दिया है आप उसे सॉल्व करिएगा और आप देखेंगे कि हमने किताब के मैक्सिमम उदाहरण लेने की कोशिश की हुई है ताकि आपको जब पढ़ रहे हो तो आपको कोई समस्या दिक्कत ना हो। तो प्यारे बच्चों उम्मीद करते हैं आपको चीजें समझ में आई हुई होंगी। तो अब मिलते हैं अगली क्लास में, मिलते हैं। आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं, कल की क्लास में मिलते हैं। लेकिन आपसे क्लास समाप्त करने से पहले आपसे ये उम्मीद करेंगे, यदि आप चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे, वीडियो को लाइक करिए होंगे और क्लास टेंथ के Class-11,12 के सभी बच्चों में वीडियो को शेयर और किए होंगे। ये आपकी जिम्मेदारी है, Class-11,12 के हर एक बच्चे तक वीडियो पहुंच जानी चाहिए और खास करके उन गरीब बच्चों तक वीडियो जरूर, जरूर पहुंच जाना चाहिए जिन बच्चों की इसकी आवश्यकता है। जो बच्चे कोचिंग या स्कूल की फीस को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं उन बच्चों तक प्यारे बच्चों वीडियो को जरूर पहुंचाने की कोशिश करना, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो यही आज की क्लास समाप्त करते हैं, मिलते हैं कल की क्लास में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा, अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। लव you all प्यारे बच्चों।